सीहोर से हमारे संवाददाता सोनू योगी की रिपोर्ट। श्रावण माह में इन दिनों शिव भक्ति अपने चरम पर है। ऐसे में सीहोर में एक ऐसी अनूठी शिवलिंग मौजूद है जहां पर एक हजार एक शिवलिंग उकेरी हुई है। तंत्र साधना में इस मूर्ति का विशेष महत्व होने के चलते यहां पर वर्ष भर शिव भक्तों का आना जाना लगा रहता है। सीहोर शहर की सीवन नदी के किनारे बने बड़ियाखेड़ी में श्री सहस्त्र लिंगेश्वर मंदिर में यह दिव्य प्रतिमा स्थापित है। मान्यता है इस शिवलिंग पर भक्तों को एक हजार एक गुना ज्यादा फल प्राप्त होता है। इस शिवलिंग में एक हजार एक शिवलिंग उकेरी हुई है। तंत्र मंत्र साधना में इस मूर्ति का विशेष महत्व होने के चलते यहां पर वर्ष भर शिव भक्तों का आना जाना लगा रहता है। सीहोर से हमारे संवाददाता सोनू योगी की रिपोर्ट। विदिशा से हमारे संवाददाता राम बाबू की रिपोर्ट। ग्यारसपुर के वैक्सीन सेंटर पर लगा लोगों का जमावड़ा। सुबह पांच बजे से टोकन के इंतजार में बैठे हुए हैं लोग। वैक्सीनेशन के टोकन बांटने में स्वास्थ्य विभाग के कर्मचारी कर रहे हैं धांधली। सैकड़ों लोगों को, नागरिकों को नहीं मिल पा रही है वैक्सीनेशन के लिए टोकन। मजदूर वर्ग के लोगों को नहीं मिल पा रहा कोरोना का टीका। एक दिन पूर्व ही बांट दिए जाते हैं टोकन। लोगों को इंतजार में घंटों खड़े रहकर स्वास्थ्य विभाग के कर्मचारियों पर लगाए लोगों ने लापरवाही के आरोप। टोकन न मिलने के कारण जब ग्रामीण अपनी शिकायत तहसीलदार सुनील शर्मा के पास लेकर पहुंचे तो उल्टा महिलाओं से उन्होंने कह दिया कि तुम अभी नौ बजे आई हो, जबकि महिला चिल्ला चिल्ला कर कह रही हैं कि हम अपने बाल बच्चों को छोड़कर सुबह पांच बजे से लाइन में लगे हुए हैं, इसके बावजूद भी हमें टोकन नहीं मिल रहा है। टोकन बांटने में नागरिकों के साथ किया जा रहा है छलावा, अपने अपने लोगों को दिया जाता है टोकन। विदिशा से हमारे संवाददाता राम बाबू की रिपोर्ट। बमीठा से हमारे संवाददाता अशोक नामदेव की रिपोर्ट। थाली ताली बजाकर युवक कांग्रेस ने निकाली रैली। महंगाई के विरोध में यूथ कांग्रेस के केंद्र सरकार के खिलाफ डीजल पेट्रोल के बढ़ते दाम एवं महंगाई के खिलाफ थाली ताली बजाकर रैली निकाली। बमीठा में निकालकर विरोध प्रदर्शन किया। केंद्र सरकार के खिलाफ रोड पर नारेबाजी कर प्रदर्शन किया। सत्येंद्र शर्मा सैकड़ों की तादाद में यूथ कांग्रेस कार्यकर्ताओं के साथ शामिल रहे। बमीठा से हमारे संवाददाता अशोक नामदेव की रिपोर्ट।